रेडियो के साथ सीधा नाता जोड़ने क्या आपका आवाहर करता हूँ और रेडियो से आपको क्यों चुड़ना चाहिए स्टूडेंट को खास तोर पर वो एक बिल्टू और सोचता हूँ कि उसकी चर्चा जरूर हो जाए ये रेडियो पर जाने से फायदा चौन तो एक बाक्टर जिने आ गए बोले सर ये मेरी फैटी है आर्ती मुझे इसको एडिशन दिल्वाना है ग्रेड़िशन करनी है कौन से सब्जेक्ट में कराना चाहिए ये मैं जानना चाहता हूं बिस्कुस करना चाहता हूँ उन्होंने जोतीन ऑप्शन बताएं जी फाइव ये में करा दो फलाने में करा दो इसमें करा दो आपके यहां भी BMC है इसमें करा दो तो मैंने का जी आप 3D देखिया आपने सबने देखिये कराना है यह जाननी से और डिसाइड करने से पहले गो एंड वाच अब 3D को बले जी दहां देखी हुई है तो उसका मैंने का मेंसेज यह है कि जहां पर विध्यार जी की रूची है वहां पर उसको एट्मिशन कराऊ बोले जी रूची की चलो मैं बात करनूंगा नेकिन ना हम अपारी गेटि थोड़ी सी संकोची है बाहन निकली नहीं ंडख थोड़ी सी शर्मीली सी है मैंने का चया दो अच्छा लग अच्छा लगत यह तो भारत की परंबर है लेकिन आपकी बीति मास्क ओम में अगर आए गी तो उसको शर्मीली रहेगी वह है उसको गर्मीली वह पहले दिन जब वह आई मास्टों में मंगौन जी तो एक सिधान्त यह होता है डॉक्टर उद्वांसी के ऐसे करते हों कि फूंकार तद्याप अगए जादतर ही हो सकता तो मस्टर जी कहते हैं नहीं डाउंट टच माइक्रोफोन डाउंट टच रिकोड़र स्टूडियो में बंगुस्ना एक्विप्मेंट कराब हो जाएगे हम उल्टा चलते हैं हम यह मांते हैं कि तेरा की सिखानी है तो सीधे प्लैंक दो फाकेस में बंगुस्ना अपने हमसे इन उश्रू करता है मैंने आरती और आरती के बैच के जो लोग आए सबको पहले दिन कहा माइक कैसे चुटता है यह बाद में पढ़ा देगे देखी जाएगे तुम खुद कि उनको स्टूडियो में ले जाकर यह कहा कि तुम बोल सकती हो तुम बढ़िया बोल सकती हो और मैंने ऐसा उसको बोलनी का वो क्या प्रेरणा थी कि जब यह आरती थर्ड येर से वाँ गई इतना बोलती थी इतना बोलती थी कि यह कह देते हैं वही तेरा को रिमोंट कि माने ये जो माइक्रोफोन है ये जो रेडियो स्टेशन का माइक्रोफोन है कम्यूनिटी रेडियो है इसके साथ जुडाव आपके वीतर आत्म विश्वास भरने का काम करेगा लाइफ में आजकल आप कुछ भी बनिये अच्छा डॉक्टर बनना है अच्छा बेटर होना चाहिए के नहीं होना चाहिए आप घेर सारी भांसों वाली भारी वर्कुन डिग्रियों का बंडल कंदे पर उठाकर चले जा रहे हैं और यह की कहरें मैं पला नहीं इस्टिटूस से हैं ताम मेरा इस्टूट नाक से एक रेट का इस्टिटूशन है तो वो बोज आपके किसी काम नहीं है क्या चीज़ काम आएगी आपको जो आता है न उसको आपको कहना आता है कि नहीं आप इटुटू में गए आपने जो सीखा अगर आपको वो मालूमी नहीं है कि उसको कहना कहते है तो बन जाओगे क्या जो बनना चाहते हैं बताओ बन जाओगे नह बन सकते हैं इसलिए महत्वपूर्ण है कि जो आपको आता है उसको कम्यूनिकेट करना सिखाएं सीखें और कम्यूनिकेट करना सीखनी के लिए कम्यूनिटी रेडियो से बढ़िया सस्ता टिकाऊ और प्रभावशानी पाध्यम हो यह हो नहीं सकता किसलिए इस कॉलेज के सभी विद्धार क्यों केवल मांसकों वालों के नहीं एक्रॉस्टी सब्जिक्ट्स एक्रॉस्टी डिपार्ट्मेट्स सबको सांचा रेडियो के साथ तालमेल संबंद राप्ता कायं करना चाहिए करेंगे यहां पुरंती बात आज का थीम इस बार जो सारी दुनिया में जुनेस्को के आवाहन पर उनाइटिट नेशन सयुगत रात्म संग से जुड़े हुए सारे देश 13 फर्वरी को वो विश्वर रेडियो दिवस मनाते हैं और वो क्यूं मनाते हैं वो इसलिए मनाते हैं कि उपनी सोच्यारिस में 13 फर्वरी के दिन UN Radio, United Nations Radio, संयुत रात्र संग के रेडियो स्टेशन का आगाज हुआ था, उसकी शुरुवात भी थी और 2013 से सारा संसार इस दिन को मनाता आ रहा है कुछ facts इस से जुड़े हुए यह हैं कि 2010 में स्पेन वालों ने कहना शुरू किया था कि सब कुछ होता है साथ ये डे, बोडे होता है तो ये रेडियो डे भी होना चाहिए रेडियो में, रेडियो को लेकर दुनिया में कोई एक दिन क्योहार की तरह होना चाहिए रेडियो को लेकर कोई एक दिन होना चाहिए जो तुछ सारे संसार में रेडियो से जुड़े मसलों पर चर्चा हो तो स्पेन की जो एकेडमी है, रेडियो एकेडमी है they were first to propose के एक दिन ऐसा होना चाहिए जिसको हम वर्ड रेडियो डेख कहें फरतार स्पेंट की अकेडमी ने गवर्ण की गवर्मेंट को कहा उन्होंने युनेसको को लिखा और 1980 युनेसको की जनरल कॉन्फरेंस में ये तै किया कि 13 फरवरी हर वर्ष वो विश्व रेडियो दिवस के रूप में बनाया जाना चाहिए हर वर्ष किसी एक ठीम पर सारे संसार में तुनिया भरके सामाजिक सक्रेटर्ट सेक्टरिक संस्तान जीमन और्गनिजेशन वो रेडियो से जुड़े बसनों पर बात करते हैं रेडियो मनुश्य के जिवन में मानवता के जिवन में क्या बजलाव लाने का काम कर सकते हैं उस पर काम करते हैं इस बार का ठीम खेल है और ये अपिक्षा है इस वर्ष के ठीम के अंतरगर के रेडियो खेल दोनों मिल करके कि मानव के कल्याण का मार्व कैसे प्रशुस्त करते हैं इस पर काम होना चाहिए खास्त वर पर समाज के जो वंचित तबके हैं उन पर फोकस होना चाहिए और एक और बात उसमें कहीं गई है कि रेडियो और स्पोर्ट्स में खाली क्या लगता हमको क्रिकेट ऐसे हैं पुरान अर्याणा में ऐसे कहते हैं कि अगर ताश खेल रहे हैं चार लोग कहीं बैटके गाओं में और उन्हें से किसी की माता जी का निदन हो जाए कोई भाग के आई पटने के लिए भाई सत्पाल तेरे माता जी बुझर गए तो ताश ऐसी बिमारी है कि वो ताश खेलने वाले तो जैसे तशेडी होते हैं यह नशेडी होते हैं ऐसे ही एक युक था जब रेडियो पर क्रिकेट कमेंटरी का नशा होता था लेकिन वर्ड रेडियो डे पर इस वार थोड़ा सा बदलाव करने का युनाइटन डेशनस ने कहा है कि जो यह फेमास गेम्स है प्रिकेट ट्रिकेट इस पर दो बात होती है इस बास वर्ड रेडियो डे से शुरू होकर और वर्श भर फोकस इस बात से रहना चाहिए कि तो भी बढ़ावा मिले और उनको बढ़ावा देने में वहां के जो रेडियो स्टेशन्स है वो अपनी भूमिका अदा करें यह भूमिका कम्यूनिटी रेडियो और उति उन्हें जादा निभा सकता है क्योंकि जो बड़े स्टेशन्स हैं उनको लोकल चीजें दिखाई नही डेगी जो कमर्शन्स स्टेशन है उसको व Перв गाने बजाने से फरसद नहीं में लेडी कम्यूनिटी रेडियो क्योंकि कम्यूनिटी का है बसले क्मयूनिटी रेडियो सच्चे आथों में इस बार нос कि विश्व रेडियो डिवस्ध के थीम रेडियो एन्द़ आ स्पोर्ट् मेरी बाचे सुनी आप सबका आधार